Good morning student. Yesterday we read about external organs. बच्चों, कल हमने इस चैप्टर में एक्सटर्नल ऑर्गन्स पढ़े थे। ओके, अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज पर। बच्चों, yesterday we read about external and internal organs. कल हमने इस चैप्टर में एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन्स पढ़े थे। ठीक है, कल हमने यहाँ पर ब्रेन और हार्ट के बारे में पढ़ा था। इस पेज पर आज हम पढ़ेंगे we will know about lungs. आज हम यहाँ पर लंग्स के बारे में जानेंगे। Okay, start. Our lungs help us to breathe. हमारे फेफड़े हमें सांस लेने में सहायता करते हैं। We have two lungs. हमारे दो फेफड़े होते हैं। The air we breathe in the through our nose goes to the lungs. अपनी नाक के द्वारा जो हवा हम अंदर खींचते हैं वो फेफड़ों में जाती है। Okay, the lungs get bigger when they are filled with air. जब फेफड़ों के अंदर हवा भर जाती है तो वे बड़े हो जाते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमारे ये हमारे फेफड़ों लंग्स का काम होता है हमारे शरीर में। Next page. Students, now we will read about stomach. बच्चों, आज हम आपके स्टोमक के बारे में पढ़ेंगे। स्टोमक का हमारे शरीर में क्या कार्य होता है, आज हम पढ़ेंगे आपके स्टोमक के बारे में। The food that we eat goes to the stomach. बच्चों, जो भोजन हम खाते हैं वो हमारे पेट में जाता है। The stomach is an internal organ that looks like a pouch. Okay, पेट एक आंतरिक अंग है जो कि पाउच, पाउच बोलते हैं तोंद को, जो कि तोंद की तरह दिखाई देता है। ओके, दिखता है। The stomach changes the food we eat into liquid form and helps us to digest the food. बच्चों, जो खाना हम खाते हैं पेट उसको तरल अवस्था में बदल देता है। ओके, और हमारी भोजन पचाने में सहायता करता है। ये हमारे स्टोमच का काम होता है हमारे शरीर में। We get energy and strength from the food we eat. जो भोजन हम खाते हैं उससे हमें ऊर्जा और ताकत मिलती है। ओके, देखिए अब देखिए स्टूडेंट, did you know, क्या तुम जानते हो? इसमें हमें हमारी किडनी के बारे में बताया गया है, हमारे गुर्दों की। देखिए, the kidneys help to remove waste from our body. We have two kidneys. बच्चों, हमारे शरीर के, हमारे शरीर के जो अपशिष्ट बेकार होते हैं उनमें किडनी नष्ट करती है, जो हमारे शरीर में के अपशिष्ट बेकार को नष्ट करते हैं। Did you know? बच्चों, क्या आप जानते हो? चलो मैं एक बार फिर से आपको बता देती हूँ। द बच्चों, जो हमारे शरीर में गुर्दे होते हैं, किडनी होती हैं, वो हमारे शरीर में से अपशिष्ट को हटा देती हैं। We have two kidneys, हमारे दो गुर्दे होते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर आपको एक देखिए, अब यहाँ पर आपको एक सीरीज दी गई है। ये सीरीज आपको दी गई है, दिखाई दे रही है ना? तो देखिए, spot the names, spot the names of eight body parts hidden in the word grid, write them below. देखिए, सारे शरीर के अंगों में हमें यहाँ पर ई मिलेगा। ओके, ई लगाना है, जो यहाँ पर हिडन, हिडन नीचे छिपा हुआ है, इनमें ई। वर्ड ग्राइड, वर्ड ग्राइड कहते हैं मतलब जैसे कि पहेली, ठीक है। वे सभी बच्चों, इस तालिका में पहेली के में आपको कुछ शरीर के अंगों के नाम मिलेंगे। ओके, अब देखिए हिंट।
All the names of body parts have the letter E. They all are external body parts. One has been done for you. बच्चों, वे सभी शरीर के बाहरी अंग हैं। एक आपके लिए दिया हुआ है और ये सारे शरीर के अंगों में ई लगा हुआ मिलेगा। जैसे कि देखिए, ये आपका है, ये एग्जाम्पल दिया है हमें नोज, नोज ई, यहाँ पे ई लगा हुआ है, ये सभी एक्सटर्नल है, तो हम इन्हें यहाँ पर पूरा करेंगे, ये ढूंढेंगे। ओके, चलिए, ये आपका homework है।